प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शुक्रवार के कार्यक्रम में। इस हफ्ते की जो कुंडली मैंने चुनी है ये आप लोगों के बीच से है। इनका नाम है नरेश पांघाल, ये हिसार हरियाणा से हैं। आइए झट से इनका panchang पढ़ के बता देता हूं, कहीं जाइएगा नहीं। एक एक ग्रह को समझेंगे, प्रत्येक ग्रह को डिवीजन वाइज देखेंगे कि lagn में कैसा है, नवमांश में कैसा है, दशमांश में कैसा जा रहा है, आदि आदि क्षेत्रों में कैसी स्थिति उसकी बन रही है और कैसे उसकी दशा व्यक्ति को प्रभावित करने वाली है। आपको इससे ये बात अच्छे तरीके से पता चल जाएगी कि कैसे जातक के जीवन को ग्रह प्रभावित करते हैं, योग दुर्योग से संबंधित और ग्रह एक दूसरे से कैसे संबंध में हैं, सारी छटा आज देखने को मिलेगी। बन के रहिए कार्यक्रम के अंतिम हिस्से तक। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। विक्रम संवत 2040, शक संवत 1905। व्यक्ति का जन्म दक्षिणायन में हुआ है और इसका प्रभाव कि व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव बना रहेगा। दारोमदार कंधे पे जल्दी आ जाता है। कई क्षेत्रों का अनुभव व्यक्ति को हासिल करना पड़ता है जीवन में और आगे बढ़ने के साथ-साथ पीछे भी देखना पड़ता है। व्यक्ति बंधा होता है और आगे बढ़ने पे पता चला व्यक्ति का जन्म दक्षिणायन में मार्गशीर्ष माह और कार्तिक माह दोनों का असर है। इसका मतलब धनी होगा, धार्मिक होगा, पर भोगी भी होता है। कई लोगों को देख लेता है, नजर का चंचल भी होता है, तिरछी नजर से सबको देख लेना चाहता है। ये कार्तिक माह और मार्गशीर्ष माह का प्रभाव कि व्यक्ति धनी है, धार्मिक है, दान करने में भरोसा रखता है। हेमंत ऋतु, प्रेमी किस्म का होना, स्वभाव गुरुवत होना, शरीर के प्रत्येक अंग मजबूत और बलिष्ठ होते हैं। जितनी जिसकी आवश्यकता होती है उतने ही उसके अंग होते हैं। और आगे बढ़ने पे और बताऊं तो व्यक्ति का जन्म कृष्ण पक्ष के पंचमी तिथि का हुआ है। मतलब कृष्ण पक्ष में जन्मे होने के कारण व्यक्ति कभी-कभी तीव्र क्रोध भी करेगा, पर दांत पीसने वाला क्रोध करता है, मुट्ठी बंद करने वाला क्रोध करता है, और जब क्रोध करता है तो फिर भूकंप आने की स्थिति भी आ जाती है। कृष्ण पक्ष के पंचमी तिथि के चंद्रमा पापक नहीं शुभग होते हैं। मतलब व्यक्ति की कुंडली में अगर चंद्रमा शुभग होंगे तो वो जहां के अधिपति होंगे वहां में वहां के भाव के अधिपति होने के कारण शुभ प्रभावों को देने वाले होंगे और व्यक्ति के मन मस्तिष्क को स्थिर रखने वाला और धन आगमन की स्थितियों को श्रेष्ठ बनाने वाले बनेंगे।
कृष्ण पक्ष में जन्मा है तो संतति होने में समस्या तो नहीं होती है, पर मनचाही संतति कई बार नहीं मिलती है, ये बात भी होती है। कृष्ण पक्ष में जन्मा है तो तीव्र क्रोध भी करेगा कभी-कभी और उद्वेगी होता है, निर्णय लेने में माहिर होता है, जल्दबाजी से युक्त होता है और रिस्क लेने वाला भी होता है, सोचने वाला होता है और यात्रा कभी भी किसी भी स्थिति में कर डालता है। आगे बढ़ने पे पता चलता है व्यक्ति का जन्म गुरुवार को, मतलब मजबूत इच्छा शक्ति, दृढ़ प्रतिज्ञ और बड़े और गुरुजनों का आदर करने वाला, सम्माननीय होता है समाज के लिए, प्रतिष्ठापन्न होता है, बुद्धिमान होता है और धार्मिक मनोवृत्ति को धारण करने वाला होगा। और आगे बढ़ता हूं, व्यक्ति का जन्म पुष्य नक्षत्र, शुक्ल योग, ये दोनों अच्छे हैं। पुष्य नक्षत्र में जन्मा है तो इस्पात का काम करे, धातुओं का काम करे और न्यायप्रियता से किसी भी सेक्टर में जाकर के अपने काम को करने वाला हो सकता है। धातुओं से संबंधित कारोबार अगर करे तो भी लाभ मिलेगा, जमीन से संबंधित अगर कोई काम करे तो भी लाभ मिलेगा। व्यक्ति व्यवसायिक सोच को धारण करने वाला है और हमेशा ही दिमाग में प्लानिंग करता रहता है। ये ऐसा क्यों है, ये kundli में बताऊंगा। और आगे बढ़ता हूं, ब्राह्मण वर्ण और देवगण, ऐसी स्थिति पुष्य नक्षत्र और उसके पहले चरण में ही व्यक्ति जन्मा है। अब ये बात देखने वाली होगी कि kundli में शनि की स्थिति कैसी है, क्योंकि नक्षत्र के अधिपति शनि ही बनते हैं और गुरु का प्रभाव भी रहता है। ऐसी स्थिति की ब्राह्मण वर्ण का है, देवगण का होगा तो व्यक्ति झगड़ालू नहीं है, अपना काम निकालना चाहता है और किसी से बयानेबाजी से और बहसबाजी से दूर रहना चाहता है, श्रेष्ठ स्थितियों को पाना चाहता है, कभी भी नुकसान से डरता है और कम बोलने वाला भी होता है। निर्णयात्मक स्थितियों में ज्यादा पहुंचता है, जजमेंट करता है, निर्णय सुनाने की कला है और भद्र पुरुष होता है। कैसा था panchang जरूर बताइएगा। अब आगे इनकी kundli में एक एक ग्रहों को बताने वाला हूं। आइए अब सबसे पहले बात सूर्य की करता हूं। ग्रहों के राजा होते हैं ना वो, तो सबसे पहले उनकी बात नहीं करेंगे तो नाराजगी हो जाएगी। विचार करिए कि व्यक्ति की kundli में अगर सूर्य अच्छा होगा तो क्या-क्या होगा और अगर कमजोर होगा तो क्या होगा। तो सबसे पहले सूर्य अगर अच्छा हुआ तो व्यक्ति को गिरने नहीं देता है नैतिक रूप से, उसको मजबूत बनाए रखता है। दृढ़ प्रतिज्ञता और व्यक्ति के अंदर एक ऐसी स्थिति को दिखाने वाला होता है जहां व्यक्ति कभी भी अपने आप को निंदित कृत्यों में बझा करके नहीं रखता है। सुलभ होता है, सौंदर्य से युक्त होता है, चेहरे पे एक दिव्य आभा भी होती है और व्यक्ति के अंदर प्रकट करने की भावना होती है। अगर जिसकी kundli में सूर्य कमजोर रहेंगे वो प्रकट नहीं कर पाता है, मन की भावनाओं को सामने रखने में झिझक होती है और दिक्कत महसूस करता है। अगर सूर्य कमजोर रहेंगे तो व्यक्ति अपने विषम परिस्थिति में और विपरीत परिस्थिति में चाहे किसी भी हद तक गिरने की स्थिति में चला जाता है, पर सूर्य बचा लेते हैं अगर वो अच्छे रहे तो। आपकी kundli में सूर्य बनते हैं लाभ के अधिपति। अब एक एक भाव को समझेंगे, लग्न नवमांश दशमांश तक की बात करूंगा। तो सूर्य लग्न कुंडली में लाभ के अधिपति होकर के धन भाव में बैठे हैं, मित्र की राशि में अति मित्रता का भाव रख के। जरा विचार करिए, तो लग्न के अधिपति बने शुक्र और वो बैठे हैं। अब यहीं पे सूर्य को छोड़ता हूं क्योंकि सूर्य को देखने से पहले लग्न को देखना होगा, किसी भी स्थिति को देखने से पहले लग्न को जरूर देखना होगा। तो लग्न के अधिपति बने शुक्र और वो किसके साथ बैठे हैं? जाकर के जन्म कुंडली के सप्तम भाव के अधिपति के साथ। अब इसका प्रभाव, लग्न में ही एक ग्रह उच्च का शनि बैठा है जो अवस्था में युवा भी है क्योंकि इसकी डिग्री 16 अंश की है, और शुक्र chalit kundli में 12वें भाव का फल नहीं कर रहे हैं, वो लग्न का ही फल कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है? व्यक्ति बेहतर है देखने में, सुंदर प्रकृति को धारण करने वाला है, ज्ञानी है, न्यायप्रियता को जानने वाला, समझने वाला और न्यायप्रियता का पालन करने वाला है। गलत और निंदनीय नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि स्वभाव भाव में ही गुरु बैठे हैं। ये स्वभाव का क्षेत्र होता है। व्यक्ति के दिमाग में उठने वाली जो विचारधारा होती है वो द्वितीय भाव से देखी जाती है। और जन्म कुंडली में अगर गुरु वहां बैठे हों और नैतिक तत्व का ग्रह सूर्य भी वहां बैठा हो, अगर लाभ का अधिपति होकर के, तो कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन में धन की समस्या से निजात दिलाने वाला होगा। पर चूंकि लग्न के अधिपति लग्न कुंडली में 12वें हैं और वो जन्म कुंडली में हस्त नक्षत्र में बैठे हैं चौथे चरण में, तात्पर्य क्या है कि लग्न के अधिपति और सप्तम के अधिपति एक साथ, व्यक्ति अचल संपत्ति इकट्ठा करने में मुश्किलें पैदा होंगी। यह पक्की बात है और यह पक्की बात है, बिल्कुल पक्की बात है। और एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं, यहां पे लग्न और सप्तम के अधिपति जब एक साथ होंगे तो नजर का चंचल होगा और सबको देख लेगा, पक्की बात है। एक बात और बताता हूं, लाभ के अधिपति का धन में जाना जहां व्यक्ति के जीवन में धन कमाने की स्वाद लोलुपता पैदा करेगा, व्यक्ति खूब आगे जाना चाहता है और बैठा जब भी है जहां भी है कुछ न कुछ आगे बढ़ने की सोच रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि सूर्य जो बैठे हैं, महत्वाकांक्षा इतनी भरी पड़ी है दिमाग में कि विचारों में हमेशा आगे बढ़ने का खतरा होता है और खतरा पैदा होता भी रहता है और व्यक्ति उस खतरा को उठाना भी चाहता है, रिस्क लेकर के आगे बढ़ना। और जो सबसे बड़ी और उचित बात है कि लग्न और सप्तम के अधिपति का बारहवें जाने से पत्नी रोगी भी मिलती है। और कई बार व्यक्ति की कुंडली में अगर लग्न चर प्रकृति का हो रहा हो या लग्नेश चर राशि में बैठे हों या चर स्थिति, स्थिति की स्थितियां ज्यादा कुंडली में बन रही हों तो व्यक्ति चंचल मनोवृत्ति का हो जाता है। काम बदलने का बड़ा प्रेशर होता है। एक काम अगर अच्छा नहीं चला तो तुरंत ही दूसरे काम पे भटक जाता है।
ये ना करिएगा। अगर ऐसी स्थिति होगी तो गड़बड़ हो जाएगी बात। काम बदलने का दबाव, मन एक जगह टिक करके नहीं रहता ना, कई जगह काम बदलवाता है। दशम स्थान का चंद्रमा ऐसी, अभी सूर्य पे ही हो, कहीं जाई, कहीं जाना नहीं है, अभी सूर्य की बात कर रहा हूं, तो सूर्य को अगर मैं देख रहा हूं तो इतनी सारी चीजें आ गई सामने से कि व्यक्ति को काम बदलने का दबाव रहता है, एक जगह टिक करके काम नहीं करता है, जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में हई कई जगहों पे काम कर बैठता है व्यक्ति और दबाव बनाता रहता है सामने वाले पे, और अपने निकटतम सहयोगियों पे भी उसका एक प्रेशर काम करता है। मित्रवत है, न्यायप्रियता से युक्त है, कभी किसी को ऊंची जबान से बात नहीं करता है, श्रेष्ठ वाणी का इस्तेमाल करता है। ऐसा इसलिए क्योंकि गुरु द्वितीय भाव में बैठे हैं और द्वितीय भाव के अधिपति जो मंगल बनते हैं वो बुध की राशि में बैठे हैं, शुभ ग्रह और शुक्र के साथ, जो कि लग्न के अधिपति हैं। ऐसी स्थिति में व्यक्ति झूठ नहीं बोलता, सत्यवादी है, प्रिय वचन बोलता है, ऊंची जबान और पिच जो होती है वो बड़ी ही सरल होती है, मतलब भारी आवाज, भरकम आवाज नहीं है, शालीनता है और श्रेष्ठ जबान का व्यक्ति धारण करने वाला है। ये तो बात यहां तक रही, पर बात और भी है जो सूर्य को जब देखता हूं तो सामने से आती है। व्यक्ति सत्य बोले और सूर्य के साथ बैठे हैं बुध, जो कि लाभ के अधिपति हैं और भाग्य के अधिपति हैं। जरा विचार करिए तो व्यक्ति की कुंडली में लाभ के अधिपति और भाग्य के अधिपति का संयोग हो रहा है धन भाव में, जहां के अधिपति होते हैं मंगल, वो शुभ ग्रह की राशि में लग्नेश के साथ व्यय करा रहे हैं। मतलब लाभ भी है, धन भी है, पर व्यय बनता रहेगा और इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल होगा। मैंने ये बात सबसे पहले ही कही है, इकट्ठा करना बड़ा मुश्किल है और बैलेंस बनाना बड़ा कठिन है। अचल संपत्ति जब भी व्यक्ति धारण करना चाहेगा तुरंत ही नया खर्च या नया दबाव आ जाता है, किसी और काम को करने की जल्दबाजी बनी रहती है। और चूंकि लग्न में शुक्र का प्रभाव आ रहा है chalit kundli में, और यहां पे इतने सारे ग्रह दिख रहे हैं, पर मात्र बैठा है वहां सूर्य, बाकी के जितने ग्रह हैं केतु, बुध और गुरु, वो तीसरे भाव का फल कर रहे हैं। गुरु यहां का, बुध भी यहां के और केतु भी यहां के हो गए हैं, सूर्य यहां के हो रहे हैं। इसका भी एक खतरा होता है। एक बात बताता हूं, द्वितीय भाव के अधिपति का धन भाव में बारहवें में जाना, धन भाव में लग्न के अधिपति का बारहवें में जाना, धन भाव में लाभेश और भाग्येश का एक साथ इकट्ठा होना और साथ ही साथ सूर्य का यहां बैठा होना, जहां व्यक्ति के जीवन में धन लाने वाला और खुद के प्रभाव से धन इकट्ठा और बनाने वाला बनाता है, इकट्ठा करने वाला नहीं बनाने वाला बनाता है, पर सूर्य के प्रभाव के कारण व्यक्ति जमा नहीं कर पाता है, मुश्किलें होती हैं, अचल संपत्ति बनाने में दिक्कत हो रही है। और उसको अगर बनाना चाहते हैं तो व्यक्ति को हमेशा ही देवगुरु बृहस्पति की या किसी न किसी पूजा का हमेशा ही जीवन में बनाए रखना आवश्यक है। सूर्य की पूजा करिए, कैश पेमेंट का कारक होता है सूर्य, इसके मंत्रों का जप हो सके तो निसंदेह कर लेना चाहिए।
आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ रविवार के दिन प्रत्येक रविवार को अधिक संख्या में करने का प्रयास करिए, अनुष्ठान पूर्वक, तो ज्यादा लाभ होगा। अब चंद्रमा पे आता हूं। चंद्रमा पे आने से पहले बात सूर्य की ही नवमांश और दशमांश में कर देता हूं। जैसे आप जरा विचार करिए, यहां पे तो स्थिति ठीक बन रही है सूर्य की, वहां वो गुरु की स्थिति के साथ है, गुरु पराक्रमेश होते हैं, अपने भाव से पंचमस्थ गए ग्रह के साथ युति कर रहे हैं और वो अच्छे भी देखे जा रहे हैं। पर नवमांश kundli में वो बनते हैं कहां के अधिपति? दशम स्थान के अधिपति, और वो बैठे हैं नीच की राशि की तरफ जा रहे हैं। मतलब यहां पे काम में या कार्य क्षेत्र में ऊपर नीचे जाने की स्थितियां भी दिख रही हैं। कई बार व्यक्ति के दाम्पत्य में बंधने के बाद व्यक्ति नुकसान में भी जाता है और हानि भी उठाता है। और जन्म kundli में जब सूर्य द्वितीय भाव में बैठ जाते हैं, द्वितीय भाव का अधिपति बारहवें में चला जाता है और जन्म kundli में lagn के अधिपति कहीं से भी अगर बारहवें भाव से संबंध बना ले रहे होते हैं, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को स्त्री संततियां ज्यादा होती हैं। ये पक्की बात है, क्योंकि यहां पे द्वितीय भाव में जरा विचार करिए तो पराक्रमेश आए हैं और जन्म kundli में स्थिति शनि की lagn में मजबूत हो रही है, शुक्र भी जन्म kundli में lagn का ही असर कर रहे हैं, पर chalit kundli में वो lagn का असर कर रहे हैं, फल कर रहे हैं, lagn kundli में वो बारहवें भाव में बैठे हैं। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ chalit का ही फल करेंगे, lagn का ही फल करेंगे, वो बारहवें का भी फल जरूर करेंगे, क्योंकि ग्रह चौथे चरण में है। और डिग्री उसकी जरा देखिए तो वो तेईस अंश के उपस्थित हैं, अवस्था में वो सम संख्या में बैठे हैं, कुमार अवस्था में होंगे। और ऐसी स्थिति में व्यक्ति की kundli में lagn और सप्तम का योग जब बनेगा तो भी द्वितीय भाव के अधिपति बारहवें में जाएंगे तो भी, और lagn में शनि उच्च के होंगे तो भी, और सूर्य जब नीचाभिलाषी होते हैं तो भी स्त्री संततियों के होने का खतरा बढ़ जाता है, या कई बार पूरे ही घर परिवार में स्त्रियों की अधिकता हो जाती है, पुरुष संततियां कम होती हैं। ये बात आपकी kundli में घटित हो रही है। अब आगे बढ़ता हूं। सूर्य यहां नीचाभिलाषी, मतलब यहां पे चंद्रमा यहां भी बैठा है, भाव से वर्गोत्तम है, और सूर्य यहां नीच की राशि को पार करके और यहां नीच की राशि की तरफ, मतलब व्यक्ति की kundli में सूर्य की स्थिति षडबल में भी कमजोर है, नवमांश में भी कमजोर है। अब जरा दशमांश में लेके आता हूं तो दशमांश kundli में भी सूर्य यहीं बैठे हैं और वो यहां भी नीचाभिलाषी ही हो रहे हैं, मतलब कर्म क्षेत्र कहीं ना कहीं प्रभावित है। इस वजह से अगर काम में आगे बढ़ना चाहते हैं, कार्य क्षेत्र को और कैरियर को और मजबूती प्रदान करना चाहते हैं तो सूर्य को मनाइए। इधर उधर और इधर उधर के पूजा पाठ को करने से ज्यादा आवश्यक है अपनी kundli में सूर्य की स्थिति को मजबूत करना बहुत जरूरी है।
क्योंकि वो दशम स्थान को रूल भी करते हैं, दशम स्थान उनका दिग्बल क्षेत्र होता है और कहीं ना कहीं वो आपकी कुंडली में धन के हंता भी बन रहे हैं। धन लाते हैं, ऐसा नहीं है कि पॉकेट में पैसे नहीं हैं, पर वो बचा पाना मुश्किल होता है। और कई बार व्यक्ति जब काम करने चलता है तो धन की कमजोरी या कमी भी दिखती है, या कई बार सारा का सारा नुकसान भी हो जाता है। ऐसी स्थितियों से अपने धन को कभी किसी को नजर आने से बचाएं, किसी से अपने धन के बारे में कभी कोई चर्चा ना करें, सारा पैसा कभी भी किसी एक व्यवसाय में ना लगाएं और साथ ही साथ अपने लाभ को हमेशा अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो पिता को हमेशा साथ रखें, पिता के साथ अपनी स्थितियों को मजबूत बना करके रखें। इससे आपके पितरों का आशीर्वाद आपको मिलता रहेगा और अपने पितरों का तर्पण हमेशा करते रहें, प्रत्येक दिन पितरों के निमित्त जल अर्पित करते रहें। अब ये बात खत्म हो गई। संतान भाव में डी सेवन चार्ट में ये जो सूर्य हैं वो मिथुन के बन रहे हैं, जो बनते हैं लाभ भाव के अधिपति, और वो जाकर के भाग्य भाव में बैठे हैं डी सेवन चार्ट में। और संततियों के भाव में संतति का जो विचार किया जाता है डी सेवन चार्ट के लग्न चार्ट में गुरु तुला के हैं, जहां पे केतु के साथ वो बैठे हैं। ऐसी स्थिति में कई बार मनचाही संतति नहीं मिलती है। पंचम भाव में डी सेवन चार्ट में चंद्रमा बैठे हैं, स्त्री संततियों के आने का खतरा ज्यादा रहता है। ये बात भी दिख रही है। अब बात सूर्य की खत्म, सूर्य को मनाइए। अब चंद्रमा की करता हूं, चंद्रमा की बात अब करता हूं। आपकी कुंडली के लिए चंद्रमा अपने राशि में ही बैठे हैं, कर्क राशि के, पर इनकी अवस्था को जरा विचार करिए, ये 5 अंश के हैं। पुष्य नक्षत्र, शनि का नक्षत्र और वो उच्च का, और सूर्य बैठे थे अनुराधा के, तो अनुराधा नक्षत्र का अधिपति भी उच्च का है और लग्न में ही शश महापुरुष योग बन रहा है। पर नवमांश कुंडली में जब विचार करते हैं तो ये शनि स्वग्रही है, यानी कि कहीं ना कहीं यहां पे ग्रह उच्च का था और यहां गुरु के साथ बैठा है जो कि कहीं ना कहीं धनेश है, यानी कि शश महापुरुष योग का सर्वाधिक लाभ कहां से मिलने वाला है, क्योंकि यहां वो उच्च का है, लग्नेश के साथ है chalit kundli में, यानी कि व्यक्ति के जीवन में शश महापुरुष योग का लाभ कहां से मिलेगा, धन से, क्योंकि यहां वो धनेश के साथ बैठे हैं और सुख से, और व्यक्ति के जीवन में सुख का आगमन शनि कराएंगे हमेशा ही। और व्यक्ति की कुंडली में अगर चंद्रमा को देखिए तो चंद्रमा अपनी राशि का है, वर्गोत्तम है, मन को भटका रहा है, मृतप्राय है ये ग्रह, और जन्म कुंडली में पापक भी नहीं है, शुभग है। पर यह बदलाव क्यों कराना चाहता है? क्योंकि व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा अनस्टेबल है। जरा विचार करिए, पीछे और आगे कोई ग्रह नहीं, और जिस नक्षत्र में बैठा है उस नक्षत्र का अधिपति लग्न में बैठ करके व्यक्ति को निर्णायक बना रहा है। सबके प्रति एक तरीके का भाव व्यक्ति रखना चाहता है, सबको बराबर के दृष्टिकोण से देखना चाहता है और सब पे असर भी करना चाहता है। समाज में ऐसे पद पे पहुंचना चाहता है, ऐसी स्थिति में जाना चाहता है जहां लोग उसका आदर करें, सम्मान करें और व्यक्ति सबके दिलों में बसना चाहता है।
दिल से सोचने वाला है, तुला लग्न का है, सबके साथ बैलेंस बनाना चाहता है और श्रेष्ठ स्थितियों को प्राप्त भी करना चाहता है। व्यक्ति भले पद न धारण करे पर प्रतिष्ठापन्न है और प्रतिष्ठा मिलती भी है। व्यक्ति सबका आदर करता है और सबसे पाता भी है। चंद्रमा यहां व्यक्ति को दूसरों के दिलों में जगह बनाने वाला बना रहे हैं और ये स्थितियां इनकी kundli में अगर वो कमजोर होंगी या बराबर बार बार काम बदलने का जो दबाव पड़ता है वो चंद्रमा के ही कारण। व्यक्ति चाहे जितनी बार भी दूसरों के लिए काम करे कभी सफल नहीं हो सकता है जब तक अपना खुद का काम नहीं करेगा, क्योंकि चंद्रमा से केंद्र में शनि उच्च के, चंद्रमा से पंचमस्थ सूर्य और गुरु बैठे हैं। गुरु की दृष्टि है जो कि व्यक्ति को व्यवसायिक बना रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि शुक्र का प्रभाव लग्न पे है। व्यक्ति को खुद का काम करना चाहिए। लग्न में शनि है, धातु से संबंधित काम व्यक्ति करे तो लाभ है और ये स्थितियां बन भी रही हैं। अब आगे बात, यहां पे देखिए चंद्रमा वर्गोत्तम और यहां पे सिंह राशि बन रही है, पर यह नवमांश kundli है। नवमांश kundli में सिंह राशि का बनना क्या है मतलब? पत्नी अपने मन की है और कई बार वो रुग्ण भी हैं, जिद्दी भी हैं और अपने मन की करने वाली हैं, पर अलग बात है कि उनकी चलती ना होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि गुरु और शनि यहीं बैठे हैं और जरा विचार करिए तो सप्तम भाव के अधिपति शुक्र जाकर के जन्म kundli में राहु के साथ हैं। पत्नी कई बार धार्मिक नहीं होती हैं और आलस्य से युक्त भी होती हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये कर्क राशि है जिसका अधिपति चंद्रमा सिंह राशि में बैठा है। तो शुक्र सप्तम भाव का अधिपति कहां बैठा? कर्क राशि में, जिसका अधिपति चंद्रमा आलस्य की राशि में बैठा है। ऐसे ये बात सिद्ध होती है कि पत्नी कई बार उतनी ज्यादा एक्टिव नहीं होती हैं या व्यक्ति को वो जितना सहयोग देना चाहती हैं वो कई बार नहीं मिल पाता है, या तो रुग्ण या स्वभाव से थोड़ा शांत या कई बार अपने आप में मगन और मस्त रहने वाला भी बनाता है। स्त्री संतति पैदा करने वाली भी कई बार ये स्थितियां होती हैं, पर उसके लिए कई सारी चीजें जिम्मेदार होती हैं। यहां पे गुरु और शनि का प्रभाव, व्यक्ति का प्रभाव ऐसा है, व्यक्ति का प्रभाव ऐसा है कि वो सब में छा जाता है और अपने प्रभावों को मजबूती से, दबदबा से युक्त रखने वाला है। गुरु और शनि का यहां बैठना दाम्पत्य में सुख और सुख को लाने वाले और देने वाले भी बनेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि भाग्येश खुद उसको देख रहे हैं। स्वग्रही शनि यहां पे कभी-कभी व्यक्ति को ऐसा भी बनाते हैं कि व्यक्ति अपने हिसाब से करता है, कभी किसी से कोई सलाह नहीं लेता है और अपने आप को मजबूती से दावेदार बनाता है, मजबूत पक्षों को रखने वाला और तार्किक होता है। मध्यम स्वर का बोलने वाला होगा क्योंकि गुरु है दोनों ही जगह, ये वाणी का भाव है। और कम बोलने वाला न्यायप्रियता से युक्त होकर के बोलेगा क्योंकि लग्न में शनि है और यहां पे गुरु बैठे हैं तो वाणी में सारगर्भिता की स्थितियां भी आ जाती हैं। संक्षेप में बात करना, ठोस बात करना और निर्णय सुना करके चुप हो जाना, यह दाम्पत्य में आने के बाद और भी ज्यादा बढ़ जाती है।
अब बात इसकी दशमांश में करता हूं। दशमांश कुंडली में चंद्रमा जो हैं वो बैठे हैं छठे, छठे भाव में, और ये इशारा ये कर रहे हैं कि आप अगर कोई भी ऐसा काम करना चाहते हो जो पूर्वजों से रिलेटेड हो, जो पितरों से संबंधित हो, जो आपके पूर्वज करते आए हों, तो वो लाभ करेगा। बस चंद्रमा के लिए इतनी सी बात। मन असंतुलित है, काम को भटक भटकने ना दें, काम से भटकने ना दें, और अपने आप को हमेशा ही शिव जी के भक्त के रूप में उपस्थित करते रहें, तो काम बनता रहेगा। आपकी कुंडली में भाग्य भाव में राहु की स्थिति है शुक्र के साथ, और यहां पे चंद्रमा की राशि है जो, जो सुख को देख रहे हैं, दाम्पत्य का सुख रेगुलर है, पत्नी थोड़ी रुग्ण होंगी, ये बात भी दिखती है। यहां पे चंद्रमा ठीक है, लग्न से केंद्र में चंद्रमा का आना, लग्न में पापक ग्रह होकर के शनि का उच्च का होना, ऐसी स्थितियां व्यक्ति के जीवन में मजबूती की तरफ ले जाने वाली हैं। अब बात मंगल की करूंगा। व्यक्ति की कुंडली में मंगल की बात, अब जरा विचार करिए, मंगल कहां के अधिपति हैं? ये धन भाव के अधिपति। बैठे कहां? बारहवें। किसके साथ? लग्न के अधिपति के साथ। पर वो अकेले वहां बैठे हैं। chalit kundli में शुक्र लग्न में आते दिख रहे हैं। व्यक्ति सुंदर है, मजबूत है, ये तो बात सामने से पहले रही, पर धन के अधिपति होकर के बारहवें, और मंगल पराक्रम का कारक होता है जिसकी अपनी राशि यहां है, और मूलतया वो लग्न का कारक होता है, लग्न का अधिपति होता है और आठवें का अधिपति होता है। तो आठवें नंबर का ग्रह और लग्न का ग्रह बारहवें गया, क्या फायदा होगा और नुकसान? पराक्रम का कारक बारहवें और वो डिग्री में दस अंश का है, हस्त नक्षत्र में बैठा है, जिसका अधिपति चंद्रमा स्वग्रही होकर के बैठा है। ऐसी स्थितियों में कि वो मंगल आपकी कुंडली में हस्त नक्षत्र के पहले चरण में, और ये स्थिति हस्त नक्षत्र का पहला चरण और उस पे राहु का प्रभाव, मतलब कहीं ना कहीं व्यक्ति के अंदर जल्दबाजी भी है और व्यक्ति का पराक्रम कई बार निर्णयात्मक नहीं होता है, मेहनत लगातार और कई बार करनी पड़ती है। इसका तर्क समझाता हूं वो क्यों होता है। मंगल धन के अधिपति हुए बारहवें गए, धन खर्च करने की स्थितियां हमेशा, पराक्रम का कारक होकर के बारहवें गया, पराक्रम ज्यादा कराएगा। और वो क्यों ज्यादा कराएगा? क्योंकि प्रतियोगिता भाव का अधिपति अपने भाव से पंचमस्थ होकर के मंगल की राशि में जा करके पुनः वापस पंचम भाव पांचवी दृष्टि से मंगल की राशि अपनी राशि को देख रहा है, पर धन के अधिपति बारहवें जाकर के वापस प्रतियोगिता भाव को देख रहे हैं, मतलब प्रभाव उसका भी रहेगा। व्यक्ति का कोई भी काम एक बार में शायद सफल न हो, दौड़ना पड़ेगा, भागना भी होगा, क्योंकि लग्नेश भी व्यय में है।
पक्की बात है। और जरा विचार करिए तो ये ग्रह वृद्ध अवस्था का है, मतलब टोटल फल तो वो नहीं दे रहा है, उसकी दृष्टि भी कमजोर, और इस वजह से कई बार भाइयों के साथ संबंध सामान्य सार रह जाता है। वो फिर भी अच्छा है। ऐसा क्यों अच्छा है? क्योंकि गुरु यहां का फल नहीं करके पराक्रम भाव का फल कर रहे हैं, केतु भी यहीं का फल कर रहे हैं और बुध भी यहीं का, यानी कि तीन तीन शुभ ग्रह का प्रभाव। केतु यहां शुभ ही होंगे क्योंकि वो यहां पे प्रभाव गुरु की राशि के तरह और देने वाले हैं। यहां भी वो उच्च के हैं, यहां पे वो वृश्चिक राशि में बैठे हैं। और जरा विचार करिएगा तो अगर जन्म कुंडली में पराक्रम भाव में केतु, गुरु और बुध का बैठना होगा और धन भाव के अधिपति बारहवें जाकर के अगर प्रतियोगिता भाव को देखेंगे, लग्नेश की स्थिति भी बनेगी, तो व्यक्ति के जीवन में बार-बार व्यक्ति जीवटता से मेहनत करने वाला, छोड़ने वाला नहीं है। मेहनत करेगा, कमर को बांध करके चलने वाला है और थक करके चूर है, फिर भी काम करने को आतुर है, कामातुर भी है और कई स्त्रियों को देख लेता है। ये बात बोल ही देता हूं। शुक्र और मंगल का देखना, प्रतियोगिता भाव में व्यक्ति वीर्यहंता भी होता है और अपने काम के अवरोध को नुकसान में नहीं या नुकसान में ले जाने वाला होता है। व्यक्ति कामी भी होता है, भोगी है और हमेशा ही भौतिक चीजों के पीछे भागने वाला है। यह मंगल करा रहे हैं दरअसल, क्योंकि मंगल है ऊर्जा से संपन्न और वो वृद्ध अगर नहीं होता तो इसकी स्थिति को और भी ज्यादा मजबूत कर देता। चूंकि वो शुक्र के साथ है तो व्यक्ति को कामोत्तेजक, काम से युक्त, भौतिकता से युक्त और विस्तार का पालन करने वाला भी बनाता है। नवमांश कुंडली में ये मंगल बनते हैं लग्न के अधिपति, जाकर के बैठे हैं स्वग्रही होकर के। यहां भी वो बात जो मैंने कही थी कि व्यक्ति के जीवन में एक चीज को हो सकता है तीन बार करना पड़े, एक काम को सफल करने के लिए दो से तीन बार और प्रतियोगिता करनी पड़े, पर व्यक्ति जीत अवश्य जाता है और अंतिम लक्ष्य तक उसकी स्थिति पहुंच ही जाती है जहां वो जाना चाहता है। ये मंगल ऐसा कराएंगे। अगर उसमें कुछ छूट बाकी रहेगी तो वो इसलिए रहेगी क्योंकि मंगल वृद्ध होकर के बैठे हैं और गुरु कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में त्रिक भाव में बैठे हैं, जो कि ठीक नहीं होता है। ये संबंध अच्छा रखते हैं कुटुंब के साथ, व्यक्ति प्रियता का संबंध रखता है, कुटुंब प्रिय होता है, सबको साथ लेकर के चलना चाहता है, पर चूंकि त्रिक भाव में गुरु बैठेंगे इस वजह से इसका फल थोड़ा कमजोर भी होगा। अब आगे बात दशमांश कुंडली में मंगल की करता हूं। दशमांश कुंडली में ये मंगल लग्न के अधिपति होकर के और दिग्बल क्षेत्र में बैठे हैं। काम में जितना ज्यादा हो सके बल लगाइए और दम दीजिए, दम लगाने की आवश्यकता है क्योंकि वो दिग्बल क्षेत्र है उसका और मित्र की राशि में बैठे हैं। वृश्चिक लग्न का दशमांश अगर बनेगा तो निस्संदेह काम का प्राबल्य है और व्यक्ति अगर चाहे तो अपने कैरियर को किसी भी ऊंचाई तक ले जाकर के स्थापित कर सकता है, क्योंकि राहु भी वहां उसका बल बढ़ा रहे हैं। वहां के अधिपति होकर के सूर्य जाकर के जन्म kundli में बैठे हैं। दशमांश kundli में मैंने बात करी थी सूर्य के समय की लाभ भाव में बैठे हैं, पर वो नीचाभिलाषी हैं, इस वजह से व्यक्ति को काम में प्रबलता दिखानी चाहिए। व्यक्ति का कार्य क्षेत्र हमेशा उसके साथ उपस्थित है, क्योंकि लग्नेश दशम भाव में बैठे हैं दशमांश kundli में, और ये सबसे अच्छी बात होती है। अपने पूर्वजों के साथ जुड़ करके, माता-पिता का सहयोग लेकर के, आशीर्वाद प्राप्त करके व्यक्ति अगर आगे बढ़े तो कार्य क्षेत्र में निसंदेह सफलता दिख रही है। उस मंगल की दृष्टि चौथी यहां पड़ेगी, छोटे भाई या बड़े भाई सबके साथ संबंध अच्छा रहेगा। सातवीं दृष्टि यहां, शत्रुओं से पराजित होने की कोई स्थिति नहीं है, क्योंकि गुरु यहां का अधिपति होकर के इसे देख रहे हैं और मंगल भी यहां देख रहे हैं, शुक्र भी देख रहा है कहीं ना कहीं। तो ये स्थितियां रोग से मुक्ति के कारण को दिखा रही हैं और रोग से बचाने वाली भी बना रही है। व्यक्ति खुद का वैद्य होता है। यहां पे गुरु की राशि जो बन रही है और गुरु पेट के रोगी बनाते हैं, तो ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को अगर अपने पेट का ख्याल रखना हो तो निस्संदेह कर लेना चाहिए। सप्तम भाव पे भी उसकी दृष्टि पड़ेगी, आठवीं पर अपनी राशि को देख रहा है। पत्नी कभी-कभी चुप होकर के विरोध करने वाली होती है, बोलती नहीं है पर अपने मन की कर जाती है, ये बात दिखती है। अब बात बुध की कर लेता हूं। बुध व्यक्ति की kundli में बुद्धिमान बनाने का ग्रह होता है और निर्णय तीव्रता से लेने वाला या निर्णय पे अटल और अविनाशी बनाता है प्रकृति का। जरा विचार करिए, बुध इनकी kundli में बारहवें भाव के अधिपति होकर के द्वितीय भाव में बैठे हैं, पर lagn के अधिपति के स्थिति को देखते हैं तो lagn में ही उच्च के शनि और dhan भाव के अधिपति का pariwartan जाना, यानी कि बारहवें भाव के अधिपति जो बुध बनते हैं वो dhan भाव में, और dhan भाव के अधिपति जो मंगल बनते हैं वो बारहवें भाव में। व्ययेश के साथ धनेश का pariwartan होना, और वो और कहां का अधिपति है? वो जन्म kundli में लाभ भाव के अधिपति के साथ बैठा और भाग्य भाव का भी अधिपति है। भाग्येश का धन में जाना, लाभेश के साथ उसकी स्थिति का बनना, और pariwartan है किसके साथ? व्ययेश के साथ। जरा विचार करिए, व्यक्ति के जीवन में sukh है पितरों का, धार्मिक क्रिया और क्रियाविधि भी शामिल है जीवन में। लाभ भाव के अधिपति के साथ भाग्येश का बैठना व्यक्ति के जीवन में भाग्यशाली बनाने का और धनदायक स्थितियों को पैदा करता है। पर व्यक्ति जैसे ही अपने पैरों पर खड़ा होगा, और कई बार ऐसी स्थितियां कि जहां व्ययेश के साथ उसका pariwartan होगा तो व्यक्ति को बैलेंस बनाने में मुश्किल होती है, और साथ ही साथ व्यक्ति कई बार जल्दबाजी में और जल्दबाजी से युक्त होकर के निर्णय ले बैठता है, भरोसेमंद नहीं होता अपने निर्णय को लेकर के, डरा डरा सा रहता है, क्योंकि सूर्य पहले ही कमजोर है। बात निर्णय लेने की जो क्षमता है वो तो व्यक्ति के पास ठीक है, पर जरा विचार करिए कि जब कभी भी व्यक्ति को एक स्वच्छंद और श्रेष्ठ निर्णय लेना होता है तो उसके पास उसकी मजबूती कितनी है। तो मैंने बात कही थी कि सूर्य षडबल में सर्वाधिक कमजोर, चंद्रमा मृतप्राय है और बुध निर्णय लेने में सहायता करता है।
जो आपकी kundli में उसकी मूल त्रिकोण राशि बारहवें भाव में बन जाने के कारण व्यक्ति के अंदर उस चीज की कमजोरी दिख जाती है और व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने प्रभावों को या अपनी स्थितियों को मजबूती से नहीं रख पाता है। नशों से संबंधित समस्याएं बनती हैं, नेत्रों से संबंधित समस्याएं बनती हैं, पेट से संबंधित समस्याएं बनती हैं और व्यक्ति को सर दर्द का खतरा भी हो सकता है। व्यक्ति हेडेक ज्यादा लेता है, विचार ज्यादा करता है, सोचता ज्यादा है और चंचलात्मक निर्णय लेता है, रोगयुक्त निर्णय लेता है। कई बार उसके निर्णय जीवन में गलत भी सिद्ध होंगे, पर यह कब? जब बुध की दशा आएगी तब। जब किसी ऐसे ग्रह की दशा आएगी जो बुध से संबंध बनाते हो, मतलब किसके? केतु के दशा में, गुरु की दशा में, सूर्य की दशा में, क्योंकि ये तीनों ही ग्रह अगर विचार करिए तो गुरु पराक्रम भाव में बैठे इसका फल कर रहे हैं। यहां पे chalit kundli में सूर्य षडबल में कमजोर, बुध कमजोर हो रहा है क्योंकि बारहवें भाव में उसकी मूल त्रिकोण राशि बन रही है और वो भाग्य भाव का अधिपति होकर के पापी भाव भी है एकादशवां भाव। ये बहुत ज्यादा अच्छा भी नहीं होगा एक मामले में, व्यक्ति को पाप से युक्त और कई बार भ्रष्ट लोगों के साथ बैठने वाला भी बना देता है। हर तरीके के लोग इसके मित्र होते हैं समाज में, पर कई बार उनसे नुकसान ना हो इसका खतरा भी उठाना पड़ता है। अपने बारे में बहुत ज्यादा किसी से घुल मिल करके बात ना करें और अपनी स्थिति को हमेशा ही समरसता से युक्त रखें। उसको बहुत ज्यादा घर पे बुलाने, बहुत ज्यादा उसके निकट जाना, जाने की स्थितियों में ना जाएं, क्योंकि वो कई बार धन हड़प करके आपको ठेंगा भी दिखाता है। ये बुध की स्थिति है। व्ययेश के साथ pariwartan, लग्नेश का बारहवें जाना, धनेश का बारहवें जाना, लाभेश का जन्म kundli में व्यय भाव के अधिपति बुध के साथ जाना, ये सारी स्थितियां व्यक्ति के जीवन में धन हानि और धन हंता बनाने के लिए दिखा रही हैं। इसका बचना जरूरी है। नवमांश kundli में ये बुध श्रवण नक्षत्र में और यहां पे बैठे हैं ज्येष्ठा खुद के नक्षत्र में, तो जल्दबाजी है निर्णय लेने की, जल्दी से कुछ कर लो, बैठे हो कुछ काम कर लो, तीव्रता से सोच लो, विचार कर लो। अपनी वाणी को वो संतुष्ट रखना चाहता है, जो कहता है वही करना चाहता है। ऐसा इसलिए क्योंकि बुध यहां पे व्यक्ति को मजबूत बना रहे हैं खुद के नक्षत्र में जो बैठे हैं। और उसके बाद नक्षत्र नवमांश में बना है श्रवण का, जिसका अधिपति नक्षत्र का चंद्रमा वर्गोत्तम है kundli में। मतलब व्यक्ति के विचार में आने वाली जो स्थिति है वो कैसी है? व्यवसायिक और सबको शुद्ध करने वाली, अपनी वाणी में शीतलता को धारण करने वाली और अपनी वाणी से सबको प्रभावित करने वाली, गणना करने वाला और गणना प्रधान। बुध की दशा जब भी आए तो आपको अपनी वाणी का संपूर्ण लाभ मिल सकता है, पर उस दौरान निर्णय लेने से बचना चाहिए। इन्वेस्टमेंट करने से कई बार नुकसान का खतरा बढ़ जाता है, और खास करके केतु में बुध जो कि 22 में आएंगे। अब आगे दशमांश kundli के लिए ये बुध बनते हैं आ, लाभ के अधिपति और जाकर के जन्म कुंडली में सुख भाव में बैठे हैं, उसकी स्थितियां ठीक हैं क्योंकि वो गुरु के साथ बैठे हैं, तो व्यक्ति को जीवन का अनुभव है, ज्ञान का लाभ मिलेगा और हमेशा व्यक्ति तार्किक होकर के सोचता है। अब बात गुरु की करता हूं, अब बात गुरु की करता हूं। सुख, धन और आध्यात्मिक सुखों के कारक गुरु व्यक्ति की कुंडली में अगर खराब जो होंगे तो पतन के कारक हो जाते हैं, धन को सही दिशा में खर्च नहीं कराने वाले हो जाते हैं। अगर गुरु कमजोर और खराब रहे तो धन विलय हो जाता है, उसका नुकसान हो जाता है और कई बार चीजें गड़बड़ भी हो जाती हैं। एक बात और बताता हूं, व्यक्ति की कुंडली में अगर गुरु को समझते हैं तो ये पराक्रम के अधिपति होकर के chalit कुंडली में यहीं का फल कर रहे हैं, पर वो देखने में आ रहे हैं कि पीछे जा रहे हैं। तो अब जरा इसको विचार करिए कि इसी से आप जांच सकते हैं कि क्या ग्रह अगर chalit कुंडली में दिख रहा है तो संपूर्ण फल वो chalit का ही करता है, ऐसा नहीं है। वो कुछ ना कुछ प्रभाव lagn कुंडली का भी करता है और वो डिपेंड करता है कि ग्रह की डिग्री कितनी है और वो चरण में कौन से है। तो इनकी कुंडली में गुरु तीसरे चरण में है, मतलब हो सकता है कि व्यक्ति के भाई के साथ संबंध कभी-कभी ऊपर नीचे या तटस्थता का भाव रखता हो। मंगल का संबंध है जो कि बारहवें में गया है तो निसंदेह उसकी भी स्थिति कमजोर हो सकती है, वैचारिक मतभेद की स्थितियां भी बनेंगी और व्यक्ति पराक्रम का लाभ कई बार बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद पाता है। कुमार अवस्था के ये ग्रह हैं क्योंकि जन्म कुंडली में तेईस अंश के हैं और सम संख्या की वो राशि है। ज्येष्ठा नक्षत्र में बैठे हैं, ज्येष्ठा नक्षत्र बुध का नक्षत्र होता है जो उनके साथ ही बैठा है, chalit कुंडली में भी साथ ही आ रहा है यहीं पे। अब जरा विचार करिए तो पराक्रम भाव के अधिपति और रोग के अधिपति जो कि पांचवी दृष्टि से रोग को देख रहे हैं, रोग मुक्ति का कारण। और अगर आप 2021 के नवें महीने तक ऋण मुक्ति का कोई उपाय और साधन जुटाना चाहते हो या ऋण चुकाना चाहते हो तो चुका दीजिए। अगर अभी आपके पास कोई रोग है तो निसंदेह आप इसकी दशा बीतने के बाद या इस दशा के अंतिम चरण में जैसे ही आप पहुंचेंगे और भी नजदीक आने पे, तो आप प्रत्येक दिन बुरे विचारों से, बुरे ख्यालातों से और अपने आप को कमजोरी से उबार रहे हो। एक एक दिन आपका सफलता की तरफ ही बढ़ रहा है और आप इसे अच्छाई की तरफ ही ले जा रहे हो, क्योंकि ये रोगेश की दशा है जो आपकी कुंडली में अपने भाव से पंचमस्थ है, पर दरअसल वो अच्छा ही हो रहा है आपके लिए। प्रत्येक दिन के लिए एक एक दिन आपका शुभता की तरफ ही बढ़ रहा है। ऋण चुका देना चाहते हैं तो चुका लीजिएगा इसके बाद, या अभी भी प्रयास करना चाहते हैं तो उसके लिए जारी कर दीजिए। गुरु है और ये आपकी कुंडली में नवमांश कुंडली में भी बनते हैं धन के अधिपति, धन के कारक भी हैं। यहां वो धन भाव में बैठे हैं सूर्य के साथ, लाभेश के साथ, और वो अच्छे हैं, संतुष्ट हैं और शुद्ध हैं। दरअसल वो शुद्ध इसलिए भी हैं क्योंकि राहु केतु से युक्त हैं और राहु केतु दोनों उच्च के हैं। और वो बात भी बहुत अच्छी बन रही है कि व्यक्ति के जीवन में परेशानियां पेट की बनेंगी, क्योंकि रोग भाव में गौण राशि बन रही है, तो हो सकता है कि रोग थोड़ा लंबा चले या व्यक्ति को अपना शुद्ध ख्याल रखना पड़ता है।
गुरु की पांचवी दृष्टि यहां, रोग मुक्ति, शत्रुओं का दमन और शत्रुओं का हंता, परिस्थितियों पे विजय प्राप्त करने वाला और श्रेष्ठ लोगों के साथ व्यक्ति साहचर्य बना करके अगर चले तो काम होगा। अन्योन्याश्रय संबंध सबके साथ रखना पड़ता है। गुरु अगर मजबूत है कुंडली में तो धन अच्छी जगहों पे व्यक्ति खर्च करता है, मत मित व्यय भी होता है। सही जगहों पे पैसे को खर्च करना, सही जगहों पे पैसे का लगाना, पर मन फिर भी डरा हुआ सा है अपने निकटतम संबंधियों के साथ। कई बार उनका संपूर्ण लाभ नहीं भी मिलते देखा जा रहा है। और उसके बाद व्यक्ति की कुंडली में गुरु की आठवीं सातवीं दृष्टि यहां पड़ रही है, राहु गुरु का संबंध है, अपच, एसिडिटी, कब्जियत आदि की शिकायतें न हो, इसका खतरा, वात न बने और पित्त न बढ़े, इसकी स्थितियां भी बनती हैं। गुरु की दृष्टि यहां पड़ रही है, चंद्रमा स्वग्रही शुभग्रह होकर के बैठे हैं। जन्म कुंडली में दशम स्थान के भाव पे अगर गुरु का प्रभाव होगा, व्यक्ति के जीवन में कर्म क्षेत्र बहुत मजबूत है और कर्म को गुरु का लाभ भी मिलेगा। क्यों ऐसा? क्योंकि जन्म कुंडली में वो मित्र की राशि में मित्रवत होकर के और चार चार ग्रहों के साथ चतुर्ग्रही योग बना करके बैठे हैं। आठ नंबर की राशि मूलतया यहां की है, पैतृक संपत्ति का भाव भी है, पिता से लाभ लीजिए, बड़े और गुरुजनों का आदर करिए, उनको दान दीजिए, उनके साथ स्थितियां बना करके रखिए, निसंदेह व्यक्ति आगे बढ़ेगा। नवमांश कुंडली में भी वो सुख भाव में बैठे हैं, स्वग्रही शनि के साथ ये स्थितियां अच्छी हैं और वो होते भी हैं धन भाव के अधिपति। माता का सुख, माता का लाभ, माता का आशीर्वाद, ये सब मिल रहा है और व्यक्ति को सब तरीके से सुखदायी ही स्थितियों में ले जा रहे हैं। ये भवन का सुख, वाहन का सुख, पत्नी का सुख, दाम्पत्य में संपूर्ण तरीके से व्यक्ति एक छत्र राज करता है। दशमांश कुंडली में जब देखता हूं तो आपकी कुंडली में दशमांश कुंडली में बनते हैं धन भाव के अधिपति और जा करके सुख भाव में बैठे हैं, यह भी स्थिति ठीक है, परेशान नहीं होना है। दरअसल उनकी गौण राशि का निर्माण दशमान दशमांश कुंडली में यहां होगी, जहां के अधिपति होकर के अगर वो दशम भाव को देखेंगे, अगर दशमांश कुंडली में गुरु की राशि यहां बनती है, केंद्र में बैठे चतुर्थ स्थान में और दशम स्थान को देख रहे हैं, तो कर्म में हमेशा गुरु का सपोर्ट मिल रहा है। गुरु की दशा में कोई नया काम करना हो, कोई नया व्यक्ति जो सहयोगी सिद्ध होना चाहता है उसको शामिल करना चाहते हो, कोई भी काम जो गुरु की दशा में करना चाहते हो, निसंदेह कर सकते हैं। अब आगे बात शुक्र की करूंगा। व्यक्ति की कुंडली में शुक्र की बात करते हैं, वो लग्न का अधिपति जो है, और अगर उसकी चर्चा अच्छे से ना हो तो कुंडली कमजोर हो जाएगी। पर जरा विचार करिए, वो बैठा कहां है और किसके साथ बैठा है। व्यक्ति की कुंडली में शुक्र लग्न के अधिपति और pariwartan उसका किसके साथ? लग्नेश का किसी के साथ नहीं, क्योंकि वो लग्न का अधिपति होकर के बारहवें बैठा है और बुध जो यहां के अधिपति हैं वो मंगल के साथ pariwartan कर रहे हैं, जो कि धन भाव के अधिपति हैं। लग्नेश की स्थिति धन भाव के अधिपति के साथ हो रही है, पर व्यय भाव में। और साथ ही साथ जन्म कुंडली में शुक्र नीच की तरफ हैं, नीच राशि के बैठे हैं और सप्तम भाव के अधिपति के साथ बैठे हैं, जो इस कुंडली का सबसे कमजोर प्लेनेट होता है। उसका संबंध बना तो किससे? मारक भाव से, तो कमजोर हुआ ना। और वो मंगल आपकी कुंडली में कमजोर भी था, सूर्य भी अग्नि तत्व का ग्रह, मंगल भी अग्नि तत्व का ग्रह, और शुक्र को तो मंगल वैसे भी पसंद नहीं है, या मंगल तो वैसे भी शुक्र को पसंद नहीं करता है, ऊपर से नीच का हो गया, मतलब कहीं ना कहीं खलिश है, और वो ये बिस्तर का भाव है, शैया सुख का भाव है, जल रहा है, वो संपूर्ण नहीं है और मनचाहा भी नहीं है। साथ ही साथ ये पहली बात है। दूसरी बात, मनचाही संतति भी नहीं होती है, ये बात भी दिखती है। अब जरा विचार करिए तो दो बातें तो यहां तक रही। तीसरी बात कि व्यक्ति के जीवन में शुक्र अगर नीच का होकर के बैठा है, पर वो आपकी कुंडली में, chalit कुंडली में फल लग्न का दे रहा है, पर वो कमजोर क्यों है? बारहवें में जाने के बाद वो बारहवें का फल आपके ऊपर कैसा करेगा? अगर chalit कुंडली में वो बारहवें को दिख रहा है, मतलब व्यक्ति अपने अंडर में रख करके लोगों को खटाएगा, मालिक बनेगा, बॉस बनता है और काम करवाता है, गणना प्रधान होता है, दिमाग में एक साथ कई चीजें सोचता है, पर यह कहीं ना कहीं अवयोग भी होगा, क्योंकि ग्रह दर्शन तो कर रहा है ना। जरा विचार करिए, ग्रह ऐसी डिग्री पे है जो उसको पीछे धकेल रहा है, आगे तो नहीं गया है। यही तो बात समझने वाली है। और दरअसल इसीलिए chalit चक्र का अध्ययन किया जाता है कि ग्रह खसका तो कहां खसका, खिसका तो कहां, गया तो कहां, पीछे या आगे। आगे जाए तो ठीक है, पर पीछे जाना ठीक नहीं। अगर लग्न में बैठा है तो शारीरिक मजबूती और स्वास्थ्य अच्छा, मजबूत दृष्टिकोण, स्वेच्छाचारिता का भाव रखना, महत्वाकांक्षा का मजबूत होना, श्रेष्ठ व्यक्तित्व का बना देना, शारीरिक दुर्बलता न के बराबर, मजबूत इच्छा शक्ति, दृढ़ प्रतिज्ञ और न्यायप्रियता का पालन करने वाला। न्यायप्रिय होता है, मजबूत होता है प्रत्येक चीजों में, पर वैचारिक मतभेद फिर भी बना रहेगा। वो कहां? व्यक्ति के अपने खुद के निर्णय में। वो कई बार दूसरों को बता तो देता है कि मैं मजबूत हूं, पर खुद पे कमजोरी उसका, उसको पता चलती रहती है कि वो कितना कमजोर है। सामने वाले को भले ही अपने प्रभावों से प्रभावित कर दे, पर उसको अपनी कमजोरी निस्संदेह पता है और वो जानता है कि मेरी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है, पर वो उसको छुपाना चाहता है और बताना भी नहीं चाहता। खुले बाहों से अपनी गलती स्वीकार भी नहीं करेगा, क्योंकि शुक्र जो कि लग्न के अधिपति हैं, मंगल के साथ बैठे हैं और वो उसको कर्मठ बना देते हैं, उग्रता भी दे देते हैं और कहीं ना कहीं उसको डोमिनेटिंग नेचर का बना देते हैं। व्यक्ति राजा ही बनना चाहता है, प्रजा क्यों बनेगा, मंत्री क्यों बनेगा? ऐसी स्थितियां मंगल के साथ लग्नेश के होने के कारण होती हैं और व्यक्ति को तीव्र बनाते हैं, तीव्र चलने वाला, इंतजार उससे बर्दाश्त नहीं होता है।
और संभल करके तो वो चलना भी नहीं जानता है। अनुभव होने के बावजूद बुध और चंद्रमा की कुंडली में कमजोर स्थितियों के कारण, सूर्य के नीचाभिलाषी या नीच राशि के तहत होने के कारण या नीच की तरफ बढ़ने के कारण व्यक्ति के जीवन में सूर्य, बुध, चंद्रमा और मंगल ये कहीं ना कहीं सारे ग्रह निगेटिव भी जा रहे हैं, जो कि व्यक्ति के मेंटल लेवल को कमजोरी की तरफ भी दिखा रहे हैं। तो इन सब की दशाओं में या ऐसी स्थितियां भी होंगी जहां व्यक्ति कई बार अपने आप को कमजोर महसूस करेगा, ये पक्की बात है। अब इसको समझना होगा कि वो कहां कमजोर है। वो कमजोर है निर्णय लेने में, वो कमजोर है अपने वास्तव स्थिति को, वास्तविक स्थिति को अच्छे तरीके से समझने में, आकलन करने में वो हड़बड़ी करता है और स्टडी करने में जल्दबाजी भी करता है। ये ना हो, क्योंकि मंगल अगर लग्नेश के साथ बैठेंगे तो कहीं ना कहीं उसका एक प्रभाव रहेगा। क्यों रहेगा और नुकसान क्यों होगा? क्योंकि मंगल की मूलतया स्थिति लग्न में बननी चाहिए, और नहीं तो वो छठे में बन जाए या फिर एकादशवें में बन जाए, पर आठवें भाव में उसकी राशि बनती है रोग की राशि, और लग्न में उसकी मूल त्रिकोण राशि बनती है, पर वो दोनों ही नहीं है। उसकी एक नंबर की राशि कहां बनी? सप्तम भाव में, और आठ नंबर की राशि कहां बनी? द्वितीय भाव में। तो अष्टम भाव की जो मूलतया राशि होती है वो द्वितीय भाव में बन गई, यानी कि व्यक्ति के जीवन में रोग भी रहेगा और दाम्पत्य भी रोग से युक्त रहेगा और धन बचाने में रोगों का सामना भी करना पड़ेगा। काम करेंगे कुछ और, हो जाएगा कुछ और, करने चलेंगे कुछ और, पर मंगल कराएंगे कुछ और। ऐसी स्थितियां भी देखने को मिल रही हैं। मंगल की दशा इसीलिए व्यक्ति को कई बार फंसाने वाली और आय को घटाने वाली या कई बार प्रभावित करने वाली बुरे तरीके से सिद्ध होती है। नवमांश कुंडली में ये बनते हैं लग्न के अधिपति, यहां पे वो बनते थे धन के अधिपति, पर यहां वो लग्न के अधिपति होकर के जाकर के जन्म कुंडली में बैठे हैं स्वग्रही होकर के। यहां पे मैंने बात करी थी मंगल की बात, और यहां पे जरा विचार करिए तो शुक्र मंगल के साथ बैठे और यहां पे शुक्र की स्थिति बन रही है बारहवें भाव में, जहां के अधिपति होकर के वो शुक्र लाभ भाव में सूर्य के बैठने के कारण और लाभ भाव के अधिपति बुध अपने भाव से पंचमस्थ गए हैं, और चूंकि बारहवें भाव के अधिपति शुक्र भाग्य भाव में आ रहे हैं राहु के साथ, ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को अपना काम दूर देश में स्थापित करना, कई जगहों पे फैलाना, क्योंकि शुक्र बारहवें भी तो हैं, और व्यक्ति को जितना ज्यादा हो सके दूसरे और दूरतम और दूरस्थ लोगों से जो स्थापित हैं या जो पहले से स्थित हैं, जो बड़े हैं, जो बुजुर्ग हैं, जो अपने से दूर जाकर के बैठे हैं या दूर क्षेत्र में निवास करते हैं, उसके साथ संबंध बनाना चाहिए और उसके साथ अपने व्यापार को बढ़ाना चाहिए। अपने माल को, अपने सामान को और अपनी स्थिति को, अपने प्रोडक्शन को दूसरे जगहों पे ले जाकर के स्थापित करना चाहिए। क्योंकि आपकी कुंडली में मंगल उत्तर दिशा की तरफ ज्यादा दिखा रहा है तो अपने जन्म स्थान से उत्तर दिशा की तरफ भागिए, काम करेगा। और उसके बाद एक स्थिति आपकी कुंडली में जो मंगल की बनती है वो या फिर आपके लिए सबसे अच्छी जो राशि सिद्ध होती है वो सूर्य की राशि सिंह राशि सिद्ध होती है और दूसरी राशि बुध की भी सिद्ध होती है। दोनों ग्रह आपकी कुंडली में धनदायक हैं, तो मिथुन और सिंह राशियां आपके लिए मजबूती का कारण बन जाएंगी। अब बात शनि की करूंगा। व्यक्ति की कुंडली में शनि की बात करता हूं। शनि उच्च के हैं, ये सब तरीके से व्यक्ति को सपोर्ट करने वाले हैं। भाइयों के साथ जब कभी भी संबंध बना हो और बेहतर हो या कमजोर हो रहा हो तो शनि का वहां पे लाभ पड़ेगा। पर वो चूंकि उच्च के हैं, प्रबल हैं और लग्न में पापग्रह होकर के मजबूत होकर के बैठे हैं, ऐसी स्थितियों में वो निगेटिविटी कम रखेंगे क्योंकि लग्न में वो विषम संख्या में बैठे हैं और ये एक नंबर का भाव है। मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही कार्यक्रम में बात करी थी कि जन्म कुंडली में अगर एक नंबर के भाव में या विषम संख्या में पापग्रह बैठ जाते हों तो ये संतुष्टिदायक होते हैं और अच्छे परिणामों को देने वाले होते हैं। लग्न कुंडली में ही, लग्न में ही उच्च का शनि व्यक्ति की कुंडली में धन, संपत्ति, मान, पद, प्रतिष्ठा, गौरव और न्यायप्रियता से जीवन को जीने वाला बना देंगे। नवमांश कुंडली में वो शनि आपकी कुंडली में स्वग्रही हैं, यानी कि शश महापुरुष योग संपूर्ण तरीके से फलदायी है। ये शनि स्वाति नक्षत्र में बैठे हैं, पर वो राहु आपकी कुंडली में उच्च का है। ऐसी स्थितियों में शनि को बल मिलेगा। इनकी कुंडली में जितने भी नक्षत्र हैं उन सबके नक्षत्र के अधिपति या तो स्वग्रही या बेहतर स्थिति में है, यानी कि नक्षत्र सबके अच्छे हैं। दशमांश कुंडली में अगर बात करता हूं तो दशमांश कुंडली में शनि स्वग्रही होकर के आ, नहीं, परंतु दशमांश कुंडली में वो सुख भाव के अधिपति होकर के पंचम भाव में बैठे हैं और यह स्थिति ठीक है। व्यक्ति के जीवन में दशम भाव के अधिपति सूर्य जाकर के जन्म कुंडली में बैठे हैं कन्या राशि में, नीच की राशि की तरफ वो बात मैंने बताई थी शुरू में, पर यहां पे सुख भाव के अधिपति होकर होकर के अगर पंचम भाव में बैठे हैं, ये स्थितियां शनि की मजबूती को दिखा रही हैं। बुध वहां पहले से ही बैठे हैं गुरु के साथ, ऐसी स्थितियों में कर्म क्षेत्र कमजोर नहीं है। लग्न के अधिपति अगर दशमांश कुंडली में मंगल बनेंगे पर वहां पे शनि कारक नहीं होंगे, ऐसी स्थितियों में पंचम भाव में बैठने के कारण कभी-कभी उसमें मंदता भी देखने को मिलेगी और व्यक्ति को शनि की दशाओं में कई बार मंदतम स्थितियों में जाते हुए देखा जाएगा या कई बार व्यक्ति तीव्र नुकसान को भी भोगेगा। ऐसी स्थितियां भी शनि की दशा में आएंगी। शनि आपकी कुंडली में डी सेवन चार्ट में चतुर्थ भाव में ही बैठे हैं स्वग्रही होकर के, और मंगल पुत्र का सुख कम देते देखे जा रहे हैं, स्त्री संतति के होने के ज्यादा स्थितियों को देख रहा हूं। अब बात शनि के बाद उस शनि की सातवीं दृष्टि यहां पर वो उच्च का बैठा है, इस वजह से दाम्पत्य में कई बार संतुलन बना रहता है। दसवीं दृष्टि से वो चंद्रमा को देखेंगे और चंद्रमा पहले से ही थोड़ा कमजोर है डिग्री में, अकेला है और गुरु से प्रभावित भी है। गुरु से प्रभावित इसलिए क्योंकि गुरु की दृष्टि है, उच्च की दृष्टि यहां पड़ रही है गुरु की, चंद्रमा स्वग्रही होकर के शनि भी देख रहे हैं, गुरु भी देख रहे हैं। ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को कई बार मानसिक विकृतियां या मन को कमजोर होते हुए भी देखा जाएगा। निर्णय बदलने वाला और लगातार एक काम पर न टिक करके काम करने वाला और लगातार व्यवसाय को बदलने का खतरा भी उत्पन्न होता है। व्यक्ति मानसिक रूप से अपना काम करने का इच्छुक होता है, पर उसको सही मामले में देखें तो कई बार यहां पे वो बेहतर प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है। ऐसी भी स्थितियां देखने को बन रही हैं। अब बात राहु और केतु की कर दूं तो राहु और केतु दोनों उच्च के हैं। राहु की दृष्टि विदेश भाव पे है, लग्न के अधिपति का बारहवें जाना, मंगल का बारहवें जाना और जन्म कुंडली में राहु का उसको देख लेना, लग्नेश पे कहीं ना कहीं राहु का प्रभाव, ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के या जन्म स्थान से दूर का व्यापार कर लेना चाहिए। राहु की दृष्टि यहां भी है, ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को वात से संबंधित समस्याएं बनती हैं, पेट का खतरा, पेट में और पेट से संबंधित समस्याओं को देखा जा रहा है। शुक्र पे राहु की दृष्टि है, व्यक्ति को बहुत ज्यादा खर्च करने से बचना चाहिए और धन को सही जगहों पे लगाने का काम करना चाहिए। धन को लगाने से पहले और कहीं भी कभी भी, चूंकि पंचम भाव के अधिपति उच्च के हैं, लाभ भाव के अधिपति मित्र की राशि में हैं, शेयर सट्टेबाजी में लाभ मिलेगा, पर चंद्रमा के कमजोर होने और सूर्य के षडबल में कमजोर होने के कारण उसमें नुकसान के खतरे भी शामिल हैं। इस वजह से स्टडी करने के बाद और किसी अच्छे व्यक्ति से संपर्क करने के बाद जो व्यक्ति उसका जानकार हो तभी भी उस क्षेत्र में हाथ डालना चाहिए। व्यक्ति की कुंडली में धन भाव मजबूत और इनकी कुंडली में सबसे जो अच्छी स्थिति है वो ये है कि लाभ और धन, लाभ और भाग्य, इनके अधिपति धन भाव में, गुरु मित्र की राशि में, सूर्य मित्र की राशि में और लग्न में ही शनि उच्च के। जन्म कुंडली में व्यक्ति के जीवन में अथाह धन पाने का योग बहुत ज्यादा तो नहीं है, पर हां निस्संदेह व्यक्ति अगर प्रयास करेगा तो गुरु की स्थिति दशम स्थान पे है, चंद्रमा दशम स्थान में है, शनि की स्थिति दशम स्थान पे है, ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को आगे बढ़ाने की स्थितियां हैं। गुरु का सपोर्ट आपके काम को हमेशा ही सुखदाई बना रहा है। इस कुंडली में शनि, चंद्रमा, सूर्य और मंगल, इनकी दशाएं व्यक्ति के जीवन में सामान्य जाएंगी, मतलब वो सामान्य जाएंगी। कहने का मतलब वो बहुत ज्यादा शायद असरकारक ना हो, पर बाकी के जितने ग्रह हैं, राहु, केतु, बुध, शुक्र और गुरु, इनकी दशाएं जीवन में मील का पत्थर साबित होंगी, जहां व्यक्ति कुछ बड़ा करता है, बड़ी-बड़ी महारतें हासिल करता है और बड़ा लाभ भी प्राप्त करता है। अगर आपकी कुंडली में अगर केतु की दशा अभी चल रही है, जो कि मैं देख रहा हूं, तो निसंदेह यह दशा आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकती है। पर बुध के जब दशा में आप होंगे 2022 के 10वें महीने से, उस समय थोड़ा सा नुकसान का खतरा भी देख रहा हूं, तो उस समय थोड़ा ध्यान देना होगा। शुक्र की दशा अभी आने वाली है, जो कि आपकी कुंडली का लग्नेश है, निसंदेह वो बड़ा भी होगा। 3 साल तक शुक्र में शुक्र रहेंगे, ऐसी स्थितियों में थोड़ा बच जाना चाहिए, तो धन व्यय न हो और व्ययात्मक स्थितियां ज्यादा ना हो, इस वजह से स्वास्थ्य का खतरा भी बना रहेगा, उसको ठीक करने का प्रेशर आपके ऊपर रहेगा। दाम्पत्य ठीक है, क्योंकि नवमांश कुंडली में गुरु शनि बैठे हैं, पत्नी के विचारों में भी थोड़ी सी विषमता रहेगी, वो अपने मन की करने वाली होंगी पर दबी जबान की होंगी, वो सामान्यतया सामने से आकर के आपका विरोध कभी नहीं करेंगी। संततियों का सुख अगर देखता हूं तो दशम, अ, सप्तमांश कुंडली में चंद्रमा यहां बैठे हैं, ये ठीक है, यहां पे शुभ ग्रह का बैठना, शनि का स्वग्रही होकर के बैठना, और ये लाभदायक है, कहीं से भी कोई कमजोरी नहीं है, आपकी कुंडली अच्छी है। अब आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे किसी अन्य की कुंडली के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।